नमस्कार दोस्तों, आज मैं engineering drawing NSQF first year ITI के स्टूडेंट का पहला चैप्टर आपसे यहाँ डिस्कस करने वाला हूँ। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है बेसिक्स को जानना शुरुआत से, इसलिए हम फर्स्ट चैप्टर से स्टार्ट कर रहे हैं। अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट इसको देख सकें और सीख सकें। चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट चैप्टर में क्या-क्या चीज़ें हैं। ये पूरी बुक है, ठीक है, इसमें हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। ये देखिए, सबसे पहली जो एक्सरसाइज है यहाँ पर, उसको मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें एक्सरसाइज में 1.101 में पहली चीज़ जो दी हुई है वो है कि Engineering drawing में कई शाखाएँ हैं, जिसमें है mechanical engineering drawing, electrical engineering drawing, electronics engineering drawing और सिविल Engineering drawing. यहाँ हम बेसिकली फर्स्ट ईयर में मैकेनिकल Engineering drawing को पढ़ते हैं, जिसमें nut bolt, key rivet, welded joint, riveted joint, कई तरह के जॉइंटों के बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे। इस तरह से आप इसमें front view, top view, side view को पढ़ेंगे, जैसा कि आप डायग्राम में देख पा रहे हैं। ठीक है, ये देखिए, ये इसका फ्रंट व्यू है, ये साइड व्यू है, ये टॉप व्यू है। फ्रंट व्यू यहाँ से दिया हुआ है, आप देख सकते हैं, ये साइड व्यू है, ठीक है, और ये यहाँ से टॉप व्यू। इस तरह से हम यहाँ पे चीज़ों को समझ सकते हैं, ठीक है, front view, top view, side view को। इसके अलावा इसमें हम थोड़ी जानकारी इलेक्ट्रिकल सिंबल्स की लेंगे। इसमें इलेक्ट्रिकल में आप देख सकते हैं दो फिगर यहाँ पर बुक पे दिए हुए हैं, है ना, जो सर्किट को दर्शा रहे हैं। इसके आगे जो कन्वेंशंस हैं, प्रतीक हैं, चिन्ह हैं, जैसे मेटल का यहाँ पे आप देख सकते हैं। मेटल में ये देखिए, ये ला, ये लाइन आपकी बनी हुई है, है ना, ये लाइनें बनी हुई हैं, है ना। इन लाइनों के माध्यम से मेटल में जो चीज़ें हैं, जैसे स्टील, अगर इस तरह की लाइनों से प्रदर्शित किया जा रहा है तो किसका किसका होगा, स्टील का होगा, कॉस्ट आयरन का होगा, कॉपर होगा, है ना, एंड it's उसके जो एलॉय है, एल्युमिनियम है, ये सारी चीज़ें हैं। अगर इस तरह की लाइनें हैं मेटल में तो lead, zinc, tin, white metal इत्यादि को ये दर्शाएगा। अगर इस तरह का प्रतीक चिन्ह कन्वेंशंस बने हुए हैं, रूढ़ी चिन्ह इनको हम हिंदी में बोलते हैं। ग्लास के लिए इस तरह का आपको साइन दिखाई देगा, जिस तरह का चित्र होगा आप देख सकते हैं, ठीक है, ये ग्लास के लिए है।
ठीक है। पैकिंग एंड इंसुलेटिंग मटेरियल के लिए है, दो प्रकार के हैं आप अगर इसको समझना चाहें, है ना। तो देखिए पैकिंग इंसुलेटिंग के लिए अलग अलग स्टोन वेयर, मार्बल, और ये देखिए आप देख सकते हैं फाइबर है, फेल्ट है, synthetic resin product, paper, cork, सारी चीज़ें हैं। तो ये है चीज़ें, इनको एग्ज़ाम में ये पूछे जाते हैं, ठीक है। इसके बाद जो आगे चीज़ें आती हैं ड्राइंग पेपर, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है Engineering drawing में हम ड्राइंग पेपर का उपयोग करते हैं। ड्राइंग पेपर मुख्यतः दो, दो प्रकार से के होते हैं। एक हैंडमेड पेपर होता है, एक मिल मेड। हैंडमेड पेपर वो पेपर होते हैं जो हाथ से बनाए जाते हैं, मिल मेड पेपरों को फैक्ट्री में बनाया जाता है, ठीक है ना। जो साइज़ होता है Drawing sheet का, जो सबसे बड़ी Drawing sheet होती है वो वन मीटर स्क्वायर, जैसा कि आप ये देख सकते हैं वन मीटर स्क्वायर यहाँ पे दिया हुआ है, ये वन मीटर स्क्वायर, ठीक है, वन मीटर स्क्वायर ये सबसे बड़ी Drawing sheet का साइज़ है, ठीक है। इसको अगर हम सारणी में देखेंगे तो लंबाई चौड़ाई के हिसाब से दशमलव आठ चार एक मीटर और एक दशमलव एक आठ नौ मीटर होता है, ठीक है। इसको हम देख आप the area of the successive size area in the ratio of one upon one ratio two, one ratio two में इसको हम दर्शाते हैं Drawing sheet को। यह मुख्यतः आप देख सकते हैं छः प्रकार की होती हैं। ए जीरो साइज से, ए जीरो सबसे बड़ा साइज होता है जो वन मीटर वन मीटर का स्क्वायर, वन मीटर स्क्वायर साइज जिसको हम कहते हैं। ट्रिम्ड साइज होता है, अनट्रिम्ड साइज होता है। जो बॉर्डर लाइन जिसको है तो वो क्या हो जाता है, अगर बॉर्डर लाइन के अंदर का हम बना रहे हैं तो वो ट्रिम्ड है, और बिना बॉर्डर के अगर ले रहे हैं तो अनट्रिम्ड है। इसी वजह से यहाँ पे दो साइजें दी हुई हैं। सबसे बड़ी साइज आप देख पा रहे हैं, है ना। जो सबसे बड़ी साइज है वो कौन सी साइज है, ए जीरो, और सबसे छोटी जो है वो ए फाइव है, एक सौ अड़तालीस दशमलव दो सौ दस है ना, ट्रिम्ड अनट्रिम्ड। इस तरह से चीज़ें रहती हैं, देख सकते हैं आप। स्पेशल एलोंगेशन सीरीज़ भी दी हुई है। तो ये इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं आपके ड्राइंग पेपर से। इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक आता है वो ये टॉपिक है कि मतलब आप कैसे फोल्ड करें। बड़ी बड़ी Drawing sheet होती हैं तो B I B I S के अनुसार ये आप देख सकते हैं फोल्ड की कैसे किया जा सकता है। आपके पास अगर आठ सौ इकतालीस और पाँच सौ चौरानवे साइज़ की सीट है तो पहला फोल्ड आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, ये देखिए, पहला फोल्ड ये, दूसरा, तीसरा, इस तरह से फोल्ड करना। फोल्ड करने के बाद ये जो Drawing sheet है इस तरह में आपकी फोल्ड हो जाएगी ईज़िली। तो ये तीन तरीके यहाँ पे बी आई एस के अनुसार अलग अलग साइज़ की Drawing sheet के लिए A three size, A two size और ए वन साइज़ के लिए दिया हुआ है। फोल्ड करने के बाद इस तरह से आपकी Drawing sheet हो जाएगी। जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है बड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि Drawing sheet के बाद हम जो चीज़ों का उपयोग करते हैं उनमें से है ड्राइंग इंस्ट्रूमेंट और Drawing Material. Drawing Material में जो पहला टॉपिक आप देख रहे हैं वो Drawing board का है। Drawing board पर रख के हम ड्राइंग बनाते हैं, जैसा कि आपको जानकारी है। इसमें जो कार्यकारी एज है, जिसको हम ये एबोनी वर्किंग एज के नाम से जानते हैं, यहाँ पे ही T square को फंसाया जाता है और इस पे हम काम करते हैं। T square मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ कहाँ पे T square है। ये देखिए, ये T square है, ये इस तरह से Drawing board पर फंसता है, ये देख सकते हैं। ये यहाँ पे ये कार्यकारी एज है जो अभी आपको Drawing board में दिखाई जा रही थी। तो ये वर्किंग एज, ब्लेड, स्टॉक, ये सारी चीज़ें हैं। जिस साइज़ में आपकी का Drawing board में मिलेगा उसी साइज़ में आपके T square मिलेंगे। देख सकते हैं आप, ये ये इस पे स्ट्रिप्स हैं, पट्टिकाएँ लगी हुई हैं। इसको हम हिंदी में पट्टिकाओं के नाम से जानते हैं। ये देखिए, ये पट्टिकाएँ हैं, ठीक है। इसके नीचे का हिस्सा है, ये जो स्टेप्स को रोके हुए है, है ना, ये है आपका क्या, बैटन, ठीक है। देख लीजिए ये कितने साइज़ में उपलब्ध हैं। ये भी चार साइज़ों में उपलब्ध हैं, D zero, D one, D two, D three. पहली साइज़ जो है पंद्रह सौ लंबाई, चौड़ाई एक हज़ार, मोटाई पच्चीस। इसी तरह से डी वन एक हज़ार लंबाई, सात सौ चौड़ाई और जो मोटाई है वो पच्चीस है। इसी तरह से जो सेवन हंड्रेड है, यहाँ पे सेवन हंड्रेड मिसिंग है, छपने में इसमें दिक्कत कुछ दिक्कत हुई है इनको। यहाँ पे आप सेवन हंड्रेड लिख सकते हैं, ठीक है। तो seven hundred into five hundred into fifteen और डी थ्री है five hundred into thirty, three fifty into fifteen. तो इस साइज़ में ये उपलब्ध होते हैं। T square के साथ इसका उपयोग किया जाता है। T square से हम क्षैतिज रेखा, हॉरिजॉन्टल लाइन और पैरेलल लाइन खींच सकते हैं, ठीक है। बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल रहता है इसका ड्राइंग बनाने में। इसके बाद जो आप देख रहे हैं दो चीज़ें और हैं, Mini drafter है और ड्राफ्टिंग मशीन। आप देख सकते हैं Mini drafter में सारी चीज़ें लगी हुई, protecter लगा हुआ है जिसको हम चांदी के नाम से जानते हैं। चांदी का काम करेगा, स्केल का काम करेगा। ये पैरेलल आर्म्स लगी हुई हैं जिसकी मदद से ये क्या होता है, मूविंग, ये मूव करती है। आप इच्छा अनुसार इसको पूरे Drawing board पे मूव करा सकते हैं। तो ये हर प्रकार की रेखाओं खींचने में सक्षम होता है। आपने देखा भी होगा, इंजीनियरिंग के स्टूडेंट इसको लिए रहते हैं। और इस तरह से ये देखिए यहाँ पे डायग्राम बना हुआ कैसे इसका हम उपयोग करते हैं, ठीक है। फिर ये अगला जो यहाँ पे चीज़ बनी हुई है इसको बोलते हैं इरेजिंग शील्ड। अगर अनवांटेड लाइन है उसको अगर मिटाना है तो इस तरह की सीट का उपयोग करके हम जो अनवांटेड लाइन है जो गलती से खिंच गई है उसको मिटा देंगे और बाकी लाइनों को सेफ रखेंगे। अब जो अगला इंस्ट्रूमेंट है वो है set square. set square दो के सेट में है, पहला 45 का है, देख सकते हैं आप। इसका जो एंगल है वो कितने कितने का रहता है, ये जो एंगल है आपका ये है आपका 45 का, ये 45, ये 45 और ये वाला आपका 90 का एंगल है, ठीक है। दूसरा जो set square है आप देख सकते हैं थर्टी, सिक्सटी और नाइन्टी का होता है। तो set square का जो उपयोग है ड्राइंग में बहुत इम्पोर्टेंट है। इससे भी हम क्षैतिज रेखाएँ, ऊर्ध्वाधर रेखाएँ, अगर इंग्लिश में जानना चाहें तो हॉरिजॉन्टल लाइन, वर्टिकल लाइन खींचते हैं, ठीक है। बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल है इसका। इसके बाद आपने protecter देखा है, protecter से हम 180 अगर पूरा राउंड है तो 360 तक के सारे एंगल बना सकते हैं इजली, है ना। हमारे बहुत काम में आता है ड्राइंग में। ये फ्रेंच कर्व्स है, ये कर्व लाइन खींचने में काम करता है। कर्व लाइन मुड़ी हुई रेखाएँ ये कई सेट में उपलब्ध होते हैं, है ना। Normally comes in set in six, twelve and sixteen. Generally ये छः, बारह और सोलह के सेट पे आते हैं। अलग अलग आकृति, जैसे आप ये देख सकते हैं कि इस तरह का अगर जब आप इलिप्स बनाएंगे, है ना, कर्व वाली रेखा जहाँ पे हमारे राउंडर का प्रयोग नहीं होता, एग्जाम्पल दिया हुआ है आपके सामने, उनका उपयोग नहीं, तो इस तरह के इलिप्स हम फ्रेंच कर्व के माध्यम से इस तरह से इसका उपयोग है, आप देख सकते हैं डायग्राम में, ठीक है। बहुत ही ईजिली आप इन चीज़ों को समझ सकते हैं, बहुत इम्पोर्टेंट रोल है, ठीक है। अगला जो उपयोग है वो कंपास का है, जो हम सर्कल्स बनाते हैं, आर्क्स लेते हैं, सर्किल गोला बना रहे हैं, वृत्त बना रहे हैं, आर्क बना रहे हैं, ये इन्हीं की मदद से हम कर पाते हैं। छोटा गोला बनाना है तो नॉर्मल कंपास, ठीक है ना, बड़ा गोला बनाना है तो लार्ज कंपास, जैसा कि आप डायग्राम पे देख सकते हैं पूरा सेट बना हुआ है, ठीक है। इसके बाद जो अगला पोर्शन आता है वो आ, आप ये देख सकते हैं लिंक पेन और लीनियर रनिंग पेन, ये सारी चीज़ें दी हुई हैं, ठीक है।
ये यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर है, अगर कसना है, सेट करना है, लीड है, pin pin clip, cello tape का उपयोग Drawing sheet को, जिससे ये उड़े नहीं आपकी Drawing sheet, इसलिए इसका उपयोग हम करते हैं। ठीक है, फिर ये है पेंसिल। पेंसिल का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। शार्प कोनिकल पॉइंट बहुत ज़रूरी है। टू एच पेंसिल आपके सामने दी हुई है, ड्राइंग पेंसिल है। फिर एक मैकेनिकल पेंसिल दी हुई है, है ना। Drafting pencil, lead available in all grades. फिर है fine lead required for sharpening. तो ये दिए हम लोग point five, point five M पे है। देख सकते हैं कि hardest pencil in nine H grade, सबसे कठोर पेंसिल है वो नाइन एच ग्रेड की है। Softest pencil in seven B grade, ये जनरली पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए बुक में इसको डार्क किया हुआ है। Selection of grade of pencil depend on the type of line work required and paper on which it is use. जैसा कि हमको काम है उसी हिसाब से हम पे-, पेंसिल का सिलेक्शन करेंगे। यहाँ पे एग्जाम्पल भी दिया है कि सॉफ्टर लीड, जो softer lead pencil are used, जो soft produce thick and darker line, जो सॉफ्ट लीड है वो मोटी लाइन खींचने में प्रयोग करते हैं। Medium grade H two H का यूज जर्नल लाइन वर्क या as well as for lettering, lettering के लिए भी हम एच प्रयोग, H two, H two H का प्रयोग कर सकते हैं, जो जर्नल वर्क है, ठीक है ना। जितनी हमको हल्की रेखाएँ खींचनी उस उतना ही हमको हार्ड में जाना पड़ेगा, जितनी पतली रेखाएँ खींचनी उतनी ही हमको, अ, जितनी पतली है तो उसमें सॉफ्ट पेंसिल में हमको जाना पड़ेगा, ठीक है। तो आइए चलते हैं अगला। ये सिलेक्शन ऑफ पेंसिल, तीन प्रकार की पेंसिल है, बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, ध्यान से सुनिएगा, ये दिमाग में आपके बिल्कुल सेट होना चाहिए, है ना, क्योंकि यही जनरली पूछा जाता है। Pencil grade vary from one brand to another brand, selection of grade of the pencil depending upon the type of line work, मतलब डिपेंड करता है लाइन वर्क कैसा आप काम कर, करना चाह रहे हैं। और construction line you can choose two H और थ्री एच। अगर आप कंस्ट्रक्शन लाइन बना रहे हैं तब आपको किससे बनानी चाहिए, टू एच पेंसिल से या three H pencil. For lettering and object line grade H pencil. जो लेटरिंग अगर आपको करना है, ए बी सी डी लिखना है या ऑब्जेक्ट लाइन भी बनाना है तो आप एच पेंसिल का उपयोग कर सकते हैं। In general H, H B and two H are use. समान एच मीडियम हार्ड है, एच बी मीडियम सॉफ्ट है और टू एच क्या है, हार्ड है। इन्हीं तीनों पेंसिल का उपयोग हम अपनी Engineering drawing बनाने के लिए करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, ध्यान से सुनिएगा, इन्हीं का आपको उपयोग करना है। अगर आप ये नहीं जानेंगे तो फिर आप, अ, ड्राइंग में सही तरीके से नहीं बना पाएंगे।
तो मैकेनिकल पेंसिल का भी आजकल यूज होता है, है ना। ये अलग-अलग पॉइंट ग्रेड्स में मिलती हैं, जैसे zero point three, zero point five, zero point seven, zero point nine M M, ठीक है। और मेन इम्पॉर्टेंट चीज़ मैंने आपसे डिस्कस की पेंसिल के बारे में। अगला जो टॉपिक है वो फ्री हैंड ड्राइंग है, ठीक है, जिसको हमको आपको बना के दिखाना पड़ेगा। बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं। तो आगे की क्लास में हम आपसे और भी चीज़ों का डिस्कशन करेंगे। अगर आपको आज की क्लास अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत ही इम्पॉर्टेंट डिस्कशन हुआ आपसे, आज आप लोगों ने हमको सुना, इसके लिए आपको धन्यवाद। अगली क्लास में फिर आप लोगों से मुलाकात होगी, ठीक है।